बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to our YouTube channel Desert Rose Psychics. So हम लोग जो है Social Psychology की बुक के बारे में डिस्कस कर रहे हैं और I am your teacher Siam Ijaz. हमने पिछले लेक्चर में leadership की डेफिनेशन और leadership के स्टाइल्स के बारे में डिस्कस किया था। नेक्स्ट जब हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो भी एक leadership का ही एक टॉपिक है, लेकिन अब हम पढ़ेंगे theories of leadership. Theories of leadership कौन सी है? The great man theory, the trait theory, transformational theory and contingency theory. चार theories हैं जिनको हम आज डिस्कस करेंगे। So let's start our topic. The great man theory. Great man theory क्या है? Develop in nineteen century. This model was promoted by Scottish philosopher, writer and teacher Thomas Carlyle. Its premise was that leadership was based on individual who was born for great thing, good or bad. इसके अकॉर्डिंगली नाइनटीन सेंचुरी में इसका जो मॉडल है वो प्रमोट किया गया था। वो जो था स्कॉटिश फिलोसफर था, राइटर था और टीचर था, जिसका नाम था थॉमस कार्लाइल। उसने बताया था कि जो leadership है वो बेस करती है एक इंडिविजुअल के पैदा होने पे, कि इंडिविजुअल जब पैदा हुआ है और वो कुछ बड़ा काम करता है, इट डिपेंड कि वो अच्छा या बुरा है, लेकिन उसने एक ग्रेट वर्क करना है। उन्होंने जैसे कि एग्जांपल दी है Napoleon, being an example, Napoleon ने एक बहुत बड़ा काम किया था, ठीक है। अब वो गुड है या बैड है, it does matter. इसके अकॉर्डिंगली कि एक बंदा जो ग्रेट थिंग करता है, सो एक थ्योरी ये है leadership की, अगर वो गुड करे या बैड करे, क्योंकि नेपोलियन ने एक बुरा काम किया था, लेकिन एक एग्जाम्पल है। आगे Alexander the great conqueror the known world. Alexander ने क्या किया था? उसने दुनिया को फतह किया था, कंकर किया था वर्ल्ड को। Genghis Khan that ravaged most of it. Genghis Khan को तो सब कुछ ही जानते हैं कि जो उसने बहुत ज़्यादा जुल्म किया था, ठीक है ना, लोगों पे। तो सो ये भी एक बैड थिंग है। Abraham Lincoln freed the slaves. Abraham Lincoln ने जो है गुलामों को आज़ाद करवाया था, तो सो एक एक गुड थिंग है, एक अच्छी थिंग है, लेकिन इन सब ने एक बहुत बड़ा काम किया था। तो स्कॉटिश लीडर के अकॉर्डिंगली कि आप एक बहुत बड़ा काम करें, चाहे वो बुरा हो या अच्छा हो, ये ग्रेट मैन थ्योरी के अंदर आता है। Harriet Tubman save hundreds from slavery in the Underground Railroad. इसने हंड्रेड ऑफ स्लेवरी को बचाया था अंडरग्राउंड रेलरोड से। Mother Teresa aided and comfort thousands in Calcutta who were abandoned from society.
इन्होंने एड किया था और कंफर्ट किया था कलकत्ता में हज़ारों से ज़्यादा लोगों को, जिनको अबंडन किया गया था सोसाइटी में। The theory is based people who are accomplish great thing because fate determined by great people. ये थ्योरी बेस्ड करती है उस फेट के ऊपर जिसमें लोग बहुत बड़ी कोई चीज़ कामयाबी समेटते हैं। It doesn't matter it is good or bad, it's matter about a great thing, a person who do a great work. That's depend upon the great man theory. उम्मीद है आप लोगों को समझ आई होगी। इट्स जस्ट लाइक दैट कि गुड और बैड इट डजेंट मैटर, आपने एक ग्रेट वर्क करना है, ये मैटर यहाँ पे ज़्यादा करता है। जैसे कि अलेक्जेंडर हो गया, मदर टेरेसा हो गया। मदर टेरेसा ने ग्रेट वर्क किया था लेकिन इस गुड सेंस, और जो चंगेज़ खान था इन अ बैड सेंस, लेकिन उसने ग्रेट वर्क किया था। नेक्स्ट थ्योरी आती है, नेक्स्ट आ जाती है leadership कैरेक्टरिस्टिक्स। Leadership की जो है कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं। फर्स्ट है ऑनेस्टी, हमारे ईमानदार होना चाहिए। एक leadership के अंदर जो है ना, ये जो पॉइंट्स आते हैं ना, आप लोग कह सकते हो ये ट्रेट थ्योरी के अंदर आ रहे हैं। इसमें ऑनेस्टी है कि हमारा जो बिहेवियर है, हमारे जो एक्शंस हैं वो ऑनेस्टी शो करें, उसके अंदर जो है डिसेप्टिव ना हो, मीन्स कि धोखाधड़ी ना हो, कि हम किसी को धोखा ना दें। हमारे बिहेवियर और हमारे एक्शंस के अंदर जो है वो सिंसेरिटी आए, इंटेग्रिटी आए। फॉरवर्ड लुकिंग, फॉरवर्ड लुकिंग क्या होता है कि हमारा एक गोल हो फ्यूचर का जो हमने सेट किया हुआ है, set and goal for the future, और ये जो विजन है वो हमारे सबको इफेक्टिव होना चाहिए, इतना इफेक्टिव होना चाहिए कि हमें इसकी वैल्यूज़ के बारे में पता चले। फॉरवर्ड लुकिंग हमें हमारे विजन के बारे में एक क्लियर टच थिंग पता हो कि हमारा विजन ये है, ये ना हो कि हमें अपना विजन क्लियर ही ना हो। तो इट्स फॉरवर्ड लुकिंग लाइक हमारा विजन क्लियर हो। इंस्पायरिंग, एक लीडर को ना इंस्पायर करना चाहिए, किसको? अपने फॉलोअर्स को। जब वो अपने फॉलोअर्स को इंस्पायर करेगा तब ही उनके लोग बात मानेंगे ना। जैसे अब्राहम लिंकन है, अब उसके फॉलोअर्स को इंस्पायर किया तो लोग उसको तभी फॉलो करेंगे, ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि जब तक आप इंस्पायर ना करो आपको कोई फॉलो ना करे। आप कायद आज़म की एग्जाम्पल ले लो, उन्होंने लोगों को इंस्पायर ही किया था एक अलहदा वतन बनाने के लिए, तो सो और उनके अंदर ऑनेस्टी भी बहुत ज़्यादा थी और उनका विजन भी क्लियर था कि उन्होंने अपने फ्यूचर में करना क्या था। सो ये सारी चीज़ें leadership प्रैक्टिसेस के अंदर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इंटेलिजेंट, ऑब्वियसली आपको रीड करना है, स्टडी करना है और चैलेंजिंग और असाइनमेंट्स को मुकम्मल करना है, ये सारी चीज़ें इंटेलिजेंट में आती हैं। ये नहीं है कि आप लोगों की इसमें आपकी वर्क हार्ड वर्किंग आ जाती है, आप लोगों की रेडी होना आता है कि आप लोग अपने गोल्स की तरफ रेडी हो और चैलेंजेस को फेस करो। मैंने यहाँ पे एग्जांपल ली है कायदे आज़म की कि उनके अंदर ऑनेस्टी भी थी, उनका विजन भी क्लियर कट था, मीन्स उनके साथ फॉरवर्ड लुकिंग थी, वो इंस्पायर भी करते थे। ऑब्वियसली वो इंटेलिजेंट भी बहुत थे। उनके आपको ऐसे बहुत से वाक़यात मिलेंगे जिसमें आपको पता चलेगा कि उन्होंने कितने ज़हानत का मुज़ाहिरा किया था अपने केसेस के अंदर।
Fair minded, show fair treatment. हम लोगों को फेयर ट्रीटमेंट देना होगा हर तरह के लोगों को। इसमें ये भी कह सकते हैं कि हमारा फेयर ट्रीटमेंट है, हमें रेसिस के ऊपर डिपेंड नहीं करना, हमें हर तरह के लोगों को रिस्पेक्ट्स ऑफ रेसिस, हमें हर तरह के लोगों के साथ इक्वली ट्रीट करना है, ठीक है ना। फेयर ट्रीटमेंट देना है, उनकी वैल्यूज़ को समझना है, उनकी फीलिंग्स को समझना है, उनके इंटरेस्ट को समझना है। और कायदे आज़म ने सेम ऐसा काम किया था। करेजियस, इसमें हमारे पास ये है कि हम लोगों के अंदर कॉन्फिडेंट होना चाहिए, हम लोगों के अंदर कामनेस होनी चाहिए, हमें किसी भी सिचुएशन को हैंडल करने का तरीका आना चाहिए कि हमने इस सिचुएशन को टैकल कैसे करना है। मीन्स कि अगर हमें कोई प्रॉब्लम आई है ना कि जज्बात और गुस्से में आए, आप लोग काम रहें, स्ट्रेस फ्री रहें, अपने आप को कॉन्फिडेंस डिस्प्ले करेंगे, भाई या have have a confidence. Straight forward होना चाहिए। लाइक ये बहुत चीज़ अहम होती है हमारे किसी भी leadership के अंदर कि वो स्ट्रेट फॉरवर्ड हो। स्ट्रेट फॉरवर्ड में क्या आता है कि हमारे पास जजमेंट होनी चाहिए, good decision at a right time. Straight forward ये नहीं होता कि आप लोगों के जो मुँह पे आपने बोल देना है, ठीक है ना। स्ट्रेट फॉरवर्ड ये होता है कि आपके पास जजमेंट होनी चाहिए, आपके पास गुड डिसीजन की पावर होनी चाहिए कि आप डिसीजन कर सको आपने इस टाइम पे कौन सा वर्क करना है, राइट टाइम पे, ठीक है ना, सही वक्त पे सही फैसला। That's it is the meaning of a straightforward. Imaginative, imaginative में ये नहीं है कि आप लोगों ने भाई ख्वाब सोचने हैं, डे ड्रीमिंग वगैरह करनी है। इट जस्ट लाइक दैट आपको पता होना चाहिए आपके प्लान्स कौन से हैं, आपके मेथड्स कौन से हैं, आपकी थिंकिंग क्या है किसी भी विजन के मुतल्लिक, ठीक है ना। It's all about the leadership characteristics. It's so much easy topic. अब नेक्स्ट है ट्रेट थ्योरी। ट्रेट थ्योरी क्या है? Great leaders are born not made. इनके अकॉर्डिंगली ग्रेट लीडर्स जो होते हैं ना वो पैदा होते हैं, उनको बनाया नहीं जाता है। और इसके ऊपर ट्रेट थ्योरी ने बहुत ज़्यादा लिटरली इसके ऊपर ही इन्होंने वर्क किया था। इनको if you have ability to lead you are born with it. अगर आपके अंदर एबिलिटी है लीड करने की, आप उसके साथ पैदा होते हो। With no way of learning new skills, आप लोग न्यू स्किल्स नहीं सीखते, ये है कि आपके अंदर जो एबिलिटी होती है आप उसी के साथ ही पैदा होते हो। मीन्स कि आप लोगों के जब पैदा होते हो आपके अंदर एक साइंटिफिक रिसर्च के मुताबिक आपके अंदर वो चीज़ें पहले से ही मौजूद होती हैं। ट्रांसफॉर्मेशनल leadership आ जाता है नेक्स्ट। इसमें यह है James MacGregor Burns introduce the concept of transformational leadership in his research in his research on political leaders. James McGregor ने कंसेप्ट इंट्रोड्यूस करवाया था ट्रांसफॉर्मेशनल leadership का अपनी रिसर्च पॉलिटिकल लीडर्स में। It is a process where leaders interact with their followers and inspire each other to advance together. एक तरह से प्रोसेस होता है जिसमें लीडर्स ने इंटरेक्ट करना होता है अपने फॉलोअर्स के साथ और अपने ही फॉलोअर्स को इंस्पायर भी करना होता है।
ठीक है, एक तरह से ये पॉलिटिकल है कि अब पॉलिटिकल बेस के ऊपर हम एग्जांपल ले लें, हम कायद आज़म के ही एग्जांपल को फॉलो करेंगे कि उनका इंटरेक्ट होते हैं, आप लोग ने लाइक तकरीरें वगैरह करते हैं, एक तरह से आपका वो इंटरेक्ट हो रहा होता है अपने फॉलोअर्स के साथ, और आपने उन्हीं फॉलोअर्स को इंस्पायर भी करना होता है कि आप आगे जाके हम अपना जो वर्क है टुगेदर करें, क्योंकि कुछ वर्क ऐसे होते हैं कि जिसमें फॉलोअर्स और leadership दोनों का काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। People and organizational are transformed due to the leadership styles and abilities of the leaders who is able to convey the vision. कहते हैं लोग और ऑर्गेनाइजेशंस जो होती हैं वो ट्रांसफॉर्म होती रहती हैं according to the leadership styles and abilities. एक लीडर की जो एबिलिटीज़ होती हैं और उसका लीडिंग स्टाइल जो होता है उसके अकॉर्डिंगली ऑर्गेनाइजेशंस और जो पीपल हैं वो दोनों के दोनों जो है चेंज होते रहते हैं। और इसमें विजन के ऊपर भी डिपेंड करते हैं आप अपने विजन को किस तरीके से कन्वे कर रहे हैं, किस तरह से। इसमें यह भी आता है कि अगर जो फॉलोअर्स हैं अपने लीडर के ऊपर ट्रस्ट करते हैं ना, तो वो अपने लीडर को एडमायर भी करेंगे, उनकी रिस्पेक्ट भी करेंगे, उनके लिए लॉयल भी होंगे और उनको फॉलो भी करेंगे। अगर ट्रस्ट वर्थ ही नहीं होंगे तो वो कैसे उनको फॉलो करेंगे? तो फिर जो फॉलोअर्स होते हैं ना वो एक तरह से मोटिवेट हो जाते हैं अपने लीडर की वजह से। सो देन हमारी लास्ट थ्योरी आती है कॉन्टिजेंसी थ्योरी। कॉन्टिजेंसी थ्योरी क्या है मेन? ये जो है एक प्रोसेस है, the effectiveness of a leaders depend upon the interaction of a characteristics of a leaders and the situations because leadership is dynamic. Contingency theory एक प्रोसेस है जो डिपेंड करता है इंटरेक्शन के ऊपर, किसकी? लीडरशिप्स की और सिचुएशंस की। हम लोगों ने ट्रांसफॉर्मेशनल थ्योरी में क्या पढ़ा था, इसमें फॉलोअर्स और लीडरशिप्स के अंदर जो होती है इंटरेक्शन होती है, ठीक है ना। और इसमें जो है फॉलोअर्स ने रिस्पेक्ट करनी होती है या उनकी बातों को पूरा करना होता है, लेकिन इसमें यह होता है कि हमारी जो सिचुएशंस होती है ना वो डिपेंड कर जाती हैं हमारे स्टाइल के ऊपर कि हमारे जो भी करैक्टरिस्टिक्स हैं हमारे एनवायरनमेंट के साथ बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती हैं। अब जैसे कि कार्ड्स कान हॉलैंडर ने कहा था कि physical characteristics of a leaders are not important if they don't fill the people's needs. It doesn't depend कि आपके फिजिकल करैक्टरिस्टिक्स आपकी पूरी हैं या नहीं पूरी हैं, आपके अंदर ये चीज़ें जब तक आप लोगों की नीड्स को पूरी नहीं करोगे आप लीडर होने का कोई फ़ायदा नहीं है आपको। आपको लोगों की नीड्स को फुलफ़िल करना है, ठीक है। लीडर्स तब भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है जब आप लोगों की नीड्स को पूरी करते हैं, रादर देन उसके अंदर फिजिकल करैक्टरिस्टिक्स सारी हों। एनवायरमेंटल कंडीशंस भी पूरे इफेक्ट पड़े, अभी हमने पढ़ा इसमें सिचुएशंस के अकॉर्डिंगली हम लोगों ने करना होता है कि हम लोगों के रिक्वायरमेंट्स पूरे होने चाहिए ग्रुप मेंबर्स की भी, लीडर्स के। फैक्टर्स कौन से होते हैं? Situation, leaders characteristics, followers characteristics. इसमें सिचुएशंस होनी चाहिए, जो लीडर का करैक्टर होता है वो, और फॉलोअर्स का करैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट होता है इसके अंदर, करैक्टरिस्टिक्स इसके बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होती है।
That's all about it. हम लोगों ने आज theories पढ़ी है और ये बहुत ज़्यादा इजी टॉपिक था, इंटरेस्टिंग टॉपिक था। आप लोग इसको रिलेट करके पढ़ें तो ये बहुत ईजी होगा और आप लोगों को इसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। इंशाल्लाह आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। अगर आपको कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछिए, इंशाल्लाह मैं आपको उसके मुतालिक तमाम जवाब दूंगी और आपके तमाम क्वेरीज को फुलफिल करूँगी। सो आपको अगर लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें और शेयर करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।